सोमवार को शहर के जरीपटका पुलिस थाना अंतर्गत आने वाले भीम चौक नारा रोड स्थित आशीष नावरे की अवनी ज्वेलर्स में लूटपाट करने वाले आरोपियों में से दो आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। वह उन्हें तेरह जुलाई तक पुलिस रिमांड में भेज दिया है। इसी बीच बीसीएन न्यूज़ के पास लगे हैं इस वारदात के एक्सक्लूसिव सीसीटीवी फुटेज, जो सबसे पहले हमारा चैनल आपको दिखा रहा है। आइए देखते हैं हमारी इस खास रिपोर्ट में।
जरीपटका थाना क्षेत्र के अवनी ज्वेलर्स में पिस्तौल की नोक पर लूटपाट करने वाले मामले की एक्सक्लूसिव सीसीटीवी फुटेज आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं। आप इन सीसीटीवी फुटेज में देख सकते हैं कि किस तरीके से दो आरोपी पहले आते हैं और दुकान मालिक को अपनी बातों में किस तरीके से गुमराह करते हैं। ऐसे बीच उनका तीसरा साथी वहां आ धमकाता है और शटर को बंद करता है। वहीं उनका चौथा साथी दुकान के बाहर रहकर निगरानी करता है। जैसे ही शटर बंद होता है, वैसे ही दो आरोपी दुकानदार को पकड़ते हैं और तीसरा आरोपी दुकान मालिक के सर पर बंदूक रख उसे डराता है। दुकान मालिक जैसे ही खुद को बचाने के लिए चिल्लाने का प्रयास करता है, वैसे ही आरोपी सेलो टेप से उसका मुंह बंद कर देते हैं और उसे मारते हैं, जिसके कारण वो निसहाय हो जाता है और ऐसे ही वो इस लूट की वारदात को अंजाम देते हैं। लुटेरों को दबोचने के लिए निकले एक पुलिस कर्मचारी ने बताया कि वह इतने वर्षों से पुलिस विभाग में कार्यरत है तथा कई घटनाओं के आरोपियों को दबोचने के लिए अन्य राज्यों में गया है, लेकिन इस बार शहर के पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार, क्राइम ब्रांच के डीसीपी गजानन शिवलिंग राजमानी, परिमंडल क्रमांक पाँच के डीसीपी नीलोत्पल तथा परिमंडल क्रमांक दो की डीसीपी मिलिता शाह ने जिस प्रकार पुलिस कर्मियों का मार्गदर्शन व सहयोग किया, वैसा इससे पहले कभी नहीं हुआ है। बता दें कि मध्य प्रदेश पुलिस और nagpur पुलिस की शानदार कामगिरी से आरोपियों को पकड़ने में आसानी हुई है। मिली जानकारी के अनुसार अवनी ज्वेलर्स में लूटपाट के बाद आरोपियों के मध्य प्रदेश के रास्ते उत्तर प्रदेश की ओर जाने की जानकारी वरिष्ठ अधिकारियों को मिली और उन्होंने दो टीमों का गठन कर लुटेरों का पीछा करने के निर्देश दिए। इसके साथ ही सीपी और अन्य डीसीपी ने अपने अपने संबंधों का इस्तेमाल कर मध्य प्रदेश पुलिस को सहयोग करने की अपील की, जिसका काफी लाभ हुआ। पुलिस को लगातार जानकारी मिलती रही कि लुटेरे दो दुपहिया पर सवार होकर भाग रहे हैं। उनका लोकेशन भी मिल रहा था। दो बाइक पर सवार होकर भागते हुए चार आरोपी मध्य प्रदेश पुलिस को कटनी के पास दिखाई दिए। चूंकि आरोपियों के पास पिस्तौल व अन्य हथियार थे, अंत कटनी के पास मध्य प्रदेश पुलिस ने nagpur पुलिस के पहुंचने से पहले ही एक बाइक को डैश मारकर गिरा दिया, जिसके कारण दो आरोपी घायल अवस्था में पुलिस के हत्थे चढ़े, जबकि दूसरी बाइक पर सवार दो आरोपी भाग गए। पुलिस को चकमा देकर फरार हुए आरोपियों का मध्य प्रदेश पुलिस ने पीछा जारी रखा। इधर आरोपियों का लोकेशन nagpur में डीसीपी नीलोत्पल को मिला। उन्होंने अपनी टीम से संपर्क कर कहा कि आरोपी आप लोगों की दिशा में ही आ रहे हैं।
आप लोग रॉन्ग साइड से आगे बढ़े। पुलिस वालों ने ऐसा ही किया। पीछे से मध्य प्रदेश पुलिस और सामने से नागपुर पुलिस लुटेरों को दबोचने के काम में जुट गई। आगे पीछे पुलिस को देखकर दो फरार लुटेरों ने अपनी बाइक एक ढाबे पर खड़ी की और पास वाले जंगल में फरार हो गए। मध्य प्रदेश पुलिस और नागपुर पुलिस ने जंगल को सील कर आरोपियों की तलाश की, लेकिन दोनों शातिर अपराधी पता नहीं कहां गायब हो गए। काफी देर बाद दोनों फरार लुटेरे में से एक ने महल से किसी को फोन किया। वहां पर भी पुलिस ने पहुंचकर तलाशी ली, लेकिन वे वहां नहीं मिले। वे लगातार लोकेशन बदलते रहे। बताते हैं कि फिलहाल आरोपियों का लोकेशन हरिद्वार में मिल रहा है। पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने उत्तर प्रदेश की इलाहाबाद तथा प्रतापगढ़ पुलिस से संपर्क कर नागपुर से भागे लुटेरों की जानकारी दी तथा किसी भी सूरत में उन्हें पकड़ने की अपील की। इलाहाबाद तथा प्रतापगढ़ पुलिस भी लुटेरों के पीछे पड़ चुकी है, जिससे पता चलता है कि वे ज्यादा दिन नहीं बच पाएंगे। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा हटवार की रिपोर्ट।